Welcome students, कैसे हैं आप सभी लोग। आपका अपने चैनल quick smarttips में बहुत बहुत स्वागत है। और जैसा कि हम Reet science की तैयारी कर रहे हैं और ऑलमोस्ट हमारा सारा सिलेबस जो है रीट का वो कंप्लीट अब होने ही वाला है। बस एक दो टॉपिक और हमें बायोलॉजी में देखने हैं और उसके बाद हम अपने प्रैक्टिस सेट शुरू कर देंगे ताकि जो सारा रिवीजन है वो आपका अच्छे से हो जाए और ताकि आप Reet science में बहुत ही बढ़िया जो है वो स्कोर करें। देखिए, हमने सजीव निर्जीव अच्छे से कर लिया, सूक्ष्म जीव अच्छे से कर लिया। यहाँ पर हमने श्वसन, उत्सर्जन, पादपों में जो पोषक होता है, कोशिका का विभाजन जो है, ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से समझ ली। देखिए, जब हम माइक्रो ऑर्गेनिज्म सूक्ष्म जीव पढ़ रहे थे तो वहाँ पर ही हमने पढ़ा था कि कौन-कौन से डिजीजेज जो है हमें किस-किस बैक्टीरिया से होते हैं, वायरस से होते हैं। जैसे जो हैजा है, कॉलेरा है, वो हमें किससे होता है, वो हमें बैक्टीरिया से होता है। टाइफाइड भी हमें बैक्टीरिया से होता है, लेकिन जो खसरा है वो हमें वायरस से होती है। तो ये सारी चीज़ें हमने अच्छे से पहले ही देख ली थी। और उसके बाद हमने जो विभिन्न तंत्र हैं, देखिए जो हमारे बॉडी के अंदर डिफरेंट सिस्टम है उनके बारे में हमने पढ़ लिया है। कैसे, देखिए मैंने डाइजेस्टिव सिस्टम आपको पूरा पढ़ा दिया। जब हमने पोषक पढ़े थे तो उसी में हमने ह्यूमन का डाइजेस्टिव सिस्टम अच्छे से पढ़ लिया। और यहाँ पर हमने क्या करा था, अभी पीछे वाली क्लास में हमने रेस्पिरेशन सिस्टम और जो हमारा एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है जिसमें हमने किडनी वगैरह पढ़ी थी, और रेस्पिरेशन में हमने देखा था कि कैसे हम सांस लेते हैं, कैसे छोड़ते हैं और कैसे जो हमारे लंग्स होते हैं वो किस तरह का रोल प्ले करते हैं, वो सारी चीज़ें भी हमने अच्छे से समझ ली थी। और देखिए जो सूक्ष्म जीव माइक्रो ऑर्गेनिज्म वाला चैप्टर पढ़ा था उसी में मैंने आपको पढ़ा दिया था कि जो संक्रमण रोग होते हैं वो क्या होते हैं, कौन से आपके कम्युनिकेबल डिजीज़ होते हैं, वो सब हमने अच्छे से पढ़ लिया था। इंस्पे-, जो हमारे इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं, different type of human body के जो सिस्टम है, डिजीज़ को कैसे प्रिवेंशन करना है, ये तो बेसिक बेसिक सी चीज़ है। तो लगभग सारी चीज़ें हमने कवर कर ली हैं। और आज की क्लास में जो हम पढ़ने वाले हैं वो हम पढ़ने वाले हैं यहाँ पर ये जो भोजन वाला फूड वाला सेक्शन है इसको कवर कर लेंगे और इसी के साथ हमारा ये वाला सेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। और इसके बाद एक वीडियो और आएगी जिसमें हम समझेंगे क्या रिप्रोडक्शन, कैसे रिप्रोडक्शन होता है एनिमल में और प्लांट में, वो बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि उसको हमने Ctet में भी अच्छे से नहीं पढ़ा था, तो यहाँ पर मैं उसको अच्छे से पढ़ा दूंगी रिप्रोडक्शन को आपको। बाकी अगर आपने Ctet की बायोलॉजी अच्छे से पढ़ रखी है तो हो ही नहीं सकता कि रीट में आप बायोलॉजी ना कर पाएँ, क्योंकि दोनों की बायोलॉजी जो है वो बिल्कुल सेम है। तो चलिए आज की क्लास में हम पढ़ेंगे भोजन, भोजन के स्रोत, अवयव। जिन्होंने पहले Ctet की वीडियो देख रखी है फूड वाली उनको तो कोई दिक्कत ही नहीं हो, और जिन्होंने नहीं देखी तो वो इससे अच्छे से फूड को समझ जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की क्लास और समझते हैं। पहले समझते हैं हम भोजन क्या होता है जो हमारी बॉडी को पोषक तत्व चाहिए जिंदा रहने के लिए या कुछ भी कार्य करने के लिए, और वो पोषक तत्व हमें जिस सब्सटेंस से मिलते हैं, जिन पदार्थों से मिलते हैं, वही आपका क्या होते हैं, भोजन होते हैं, फूड होते हैं। The substance that give our body different type of nutrient, वही आपका फूड है, जो हमारे शरीर को भिन्न प्रकार प्रकार के पोषक तत्व देते हैं, वही सब्सटेंस, वही पदार्थ क्या कहलाते हैं, भोजन, फूड कहलाते हैं। और उनमें मुख्यतम क्या क्या होता है, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट। और हमारी बॉडी को हर चीज़ अलग अलग प्रॉपर, प्रॉपर अमाउंट में चाहिए होती है, कार्बोहाइड्रेट भी, प्रोटीन भी, फैट भी। और इन्हीं के लिए हम अलग अलग सब्सटेंसेस को, पदार्थों को कंज्यूम करते हैं ताकि हमारी बॉडी की जो नीड है वो सेटिस्फाई हो सके। अभी जो सब्सटेंस हैं, ये जो पदार्थ हैं, वो हमें कहाँ से मिलते हैं, तो जो फूड का हमारे जो सोर्सेज हैं, स्रोत हैं, वो क्या हैं, वो प्लांट और एनिमल हैं। सीधा सा क्वेश्चन सीटेट में बनता है कि सोर्सेज क्या होते हैं भोजन के, तो वो प्लांट और एनिमल ही होते हैं। हमें जितनी भी वेजिटेबल हैं, फ्रूट्स हैं, वो सब प्लांट से मिल रही हैं, और जितने भी एनिमल होते हैं उनसे हमें मिल्क मिलता है, और मिल्क से हमें दही, पनीर, ये सारी चीज़ें भी मिलती हैं। तो जो हमारे मुख्य सोर्स हैं, हमारी बॉडी को जो पोषक तत्व दे रहे हैं, वो मुख्य सोर्स क्या हैं, वो आपके प्लांट और एनिमल हैं। अब यहाँ पर बात हुई है NCERT में कि हम प्लांट के क्या-क्या पार्ट जो हैं वो खाते हैं, क्या-क्या हम कंज्यूम करते हैं। तो हम प्लांट के अलग-अलग पार्टों को कंज्यूम करते हैं। जैसे अगर मैं पत्तियों की बात करूँ तो पत्तियों में हम आजकल बहुत ज़्यादा चल रहा है पालक, तो हम पालक खाते हैं और वो क्या है, वो प्लांट की एक पत्ती है। जैसे आजकल हम गाजर मूली भी बहुत खा रहे हैं, तो वो क्या होती हैं, वो जड़ होती हैं। क्या होती हैं, वो आपकी जड़ होंगी, रूट होंगी। तना में हम हल्दी तो हमेशा यूज़ करते हैं, हमेशा प्याज खाते हैं, तो प्याज और हल्दी ये क्या है, ये तना है, ठीक है। और कुछ का हम फूल खाते हैं, और इस समय ठंड के समय जो आपकी फूल गोभी होती है, जो फ्लावर के अंदर आती है, किसके अंदर आती है, फूल के अंदर आती है, उसको भी आजकल हम काफ़ी खाते हैं। तो हम प्लांट के अलग-अलग पार्ट खाते हैं, और यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है कि हम किस प्लांट के थ्रू कौन से पार्ट के माध्यम से क्या चीज़ खाते हैं। तो वो पूछ लेता है कि बताइए ये क्या है, ये तना है, ये जड़ है, या ये फूल है, या ये पत्ती है, ये कौन सा पार्ट है प्लांट का जो हम खा रहे हैं, ठीक है। तो वो अभी हम आगे देख लेंगे, मैंने पूरा लिख दिया है कि क्या कौन सा पार्ट होता है और किसको हम कंज्यूम करते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये है कि जो चुकंदर होता है, जिसे हम बीट रूट बोलते हैं, और जो पालक गाजर है, स्पिनच और कैरेट है, इनके हम दोनों चीज़ खाते हैं। देखो कुछ प्लांट के ऐसे पार्ट होते हैं जिनमें हम खाली एक पार्ट नहीं खाते, उनका बहुत सारे पार्ट खाते हैं। जैसे यहाँ पर लिखा है जो सीताफल है, जिसको हम काशी फल बोलते हैं, उसके हम फलों को भी खाते हैं, फ्लावर सॉरी फूलों को भी खाते हैं, और हम उसके, उसके जो काशी फल होता है ना, उसके फूलों को भी खाया जाता है, सब्जी बनाकर खाया जाता है। बाकी उसके फल को तो खाते ही खाते हैं, सीताफल को तो हम खाते ही खाते हैं, ले जो जिसे हम क्या बोलते हैं, कद्दू बोलते हैं, उस कद्दू को तो हम खाते ही खाते हैं, साथ में हम उसके फूलों को भी खाते हैं। तो ऐसे बहुत से प्लांट हैं जिनके हम एक सब्सटेंस नहीं खाते, उनके हम बहुत से पार्टों को खाते हैं। तो यहाँ पर बोला है जो चुकंदर है, पालक है, गाजर है, इन सब की हम क्या खाते हैं, हम इन सब के तने भी खाते हैं और साथ में हम इन सब की पत्तियाँ भी खाते हैं, लीव्स भी खाते हैं। और ऐसे ही यहाँ पर एग्जाम्पल दिया है और ये एग्जाम में पूछा भी गया था, तो याद रखिए ऐसा कौन सा प्लांट है जिसके हम फूलों को खा रहे हैं, तो वहाँ पर या था ऑप्शन था सीताफल, काशी फल। ये जो काशी फल होता है इसमें हम इसका जो काशी फल है वो तो खाते ही खाते हैं, लेकिन जो इनके फूल होते हैं उनकी भी सब्जियाँ बनाकर खाई जाती हैं। बाकी जो कैबेज है, ब्रोकली है, ये सब किस में आती हैं, जो आपकी फूल गोभी वगैरह हो गई, ये सब आपके फ्लावर में आते हैं, फूल के अंदर आते हैं। अब याद रखिएगा एक बात जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो ब्रिंजल और लेडी फिंगर होती हैं, जो आपका क्या होता है, भिंडी और बैंगन, ब्रिंजल क्या हो गया आपका, बैंगन हो गया, तो इनकी पत्तियाँ नहीं खाई जाती क्योंकि इनकी पत्तियाँ जहरीली होती हैं। तो ऑप्शन में क्वेश्चन कैसे बना के दे देगा कि बताइए निम्नलिखित में से हम किसकी पत्तियों को नहीं खाते, तो एक ऑप्शन में दे देगा बीट रूट, एक में दे देगा स्पिनच और एक में दे देगा कैरेट और चौथे ऑप्शन में दे देगा लेडी फिंगर। तो वहाँ पर आप टिक कर देंगे जो भिंडी लेडी फिंगर है उसकी पत्तियों को हम नहीं खाते। Same as it is brinjal की पत्तियाँ जो होती हैं, बैंगन की पत्तियाँ होती हैं, उनको भी नहीं खाया जाता, वो भी नॉट इटेबल हैं। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिख दिया है कि कौन-कौन से पार्ट हम प्लांट के खाते हैं। Plant root as a food, जिसकी हम क्या खाते हैं, जड़ें खाती हैं, वो कौन-कौन से होते हैं हमारे, गाजर, मूली, चुकंदर, शकरकंद, शलजम, carrot, radish, beet root, sweet potato. याद रखिए स्वीट पटेटो है ना, और जो टर्निप है, जो आपका शलजम है, स्वीट पटेटो इस टाइम में बहुत आता है, है ना, और मेरे को काफ़ी पसंद भी है, तो हम उसको खाते हैं एज अ फूड। और वो क्या होता है हमारा, वो रूट की तरह होता है, वो जड़ की तरह होते हैं। और किन प्लांटों की हम स्टेम को खाते हैं, तो हम प्याज, प्याज क्या है, एक स्टेम है, एक तना है। पटेटो, आलू क्या है, वो भी एक तना है। जिंजर, अदरक, अदरक क्या है, वो भी हमारा क्या है, वो भी एक तना है। गार्लिक जो हमारा लहसुन होता है वो भी एक तना है। जो टर्मरिक, हल्दी, हल्दी भी हमारा एक तना है। तो क्वेश्चन आएगा कैसे एग्जाम में कि निम्नलिखित में से कौन सा तना नहीं है, तो उसमें आप पहचान लेंगे। बस ये आपको याद रखने हैं, ये सारे स्टेम होते हैं, अनियन, पटेटो, जिंजर, गार्लिक और टर्मरिक, ठीक है।
उसके बाद हम किन प्लांटों की पत्तियाँ खाते हैं, लीव्स खाते हैं। तो पालक हो गई, गोभी हो गई, सरसों का साग हो गया, सरसों का पौधा है ना, मस्टर्ड प्लांट, कैबेज, स्पिनच, इन सब की हम पत्तियाँ खाते हैं। और किन के हम फूलों को, फ्लावर को खाते हैं, जैसे मैंने बताया था काशी फल, सीताफल, उसके तो फ्लावर को खाते ही खाते हैं। साथ में जो बनाना प्लांट होता है, केले का पौधा होता है, उसके भी हम फूल को खाते हैं। पंपकिन जो हमारा कद्दू यहाँ पर आ गया, इसका काशी फल जिसको बोलते हैं, सीताफल, तो उसका भी हम क्या खाते हैं बच्चों, फूल खाते हैं। सेम ऐसे ही सनफ्लावर, सूरजमुखी के फूलों को भी खाया जाता है, जे, जैस्मीन, चमेली के फूलों को भी खाया जाता है। तो जिनको हम खाते हैं फ्लावर की तरह, वो भी मैंने सारे आपके लिख दिए हैं। और ये चारों के चारों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जो क्वेश्चन सी टेट में बनता है वो यहाँ से ही बन जाता है कि कौन सा तना है, कौन सी पत्ती है, कौन सा फ्लावर है। उसके बाद हम बात करेंगे भोजन के मुख्य पोषक या अवयव की या components की, कि हमारे भोजन में क्या-क्या components होते हैं। जैसे कि मैंने बताया था कि हमारी बॉडी को कार्बोहाइड्रेट भी चाहिए, फैट भी चाहिए, प्रोटीन भी चाहिए, मिनरल्स भी चाहिए। तो वही क्या होते हैं हमारे भोजन के क्या होते हैं, components होते हैं, अवयव होते हैं। अब मुख्यतम हम बात करेंगे कि कहाँ से हमें कार्बोहाइड्रेट मिलती है, जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में आजकल क्या बोलते हैं, कार्ब्स बोलते हैं। कार्ब्स खाने से ज़्यादा क्या होता है, वेट गेन हो जाता है। तो वो किसमें ज़्यादा होगा कार्बोहाइड्रेट, वो आपका वीट, राइस, पटेटो एक्सेट्रा, इन सब में कार्बोहाइड्रेट बहुत ज़्यादा अमाउंट में होता है। और ये बात आपको याद रखनी है। अगर मैं बात करूँ किसकी, फैट की, तो फैट जो है वो हमारा किसके अंदर होता है, बटर, घी, मिल्क, चीज़, तो ये सारी चीज़ें जो हैं उनमें फैट होता है। और अगर प्रोटीन की बात करें, ये बॉडी बिल्डिंग होता है, हमारी ग्रोथ में मदद करता है कौन, प्रोटीन, याद रखिए। और इसके जो मुख्य स्रोत हैं, जो इसकी components हैं और उनके जो मुख्य स्रोत हैं वो क्या है, मिल्क और एग। मिल्क और एग में रिच अमाउंट ऑफ प्रोटीन होता है। बाकी जो आपकी पल्सेस होती हैं, दालें होती हैं, उनमें भी काफ़ी प्रोटीन होता है। सोयाबीन में प्रोटीन होता है सबसे ज़्यादा। और आपकी जो ग्राउंड नट, मूंगफलियाँ होती हैं, उनमें भी क्या होता है, प्रोटीन होता है। अब अगर मैं बात करूँ मिनरल की, खनिज की, जब आप कोई भी जैसे बॉर्नविटा टाइप इस तरह की चीज़ें पी रहे होते हैं तो उनमें जब आपके इंग्रेडिएंट आप देखेंगे तो वहाँ पर आपको मिलता है, उनमें लिखा होता है कैल्शियम, फॉस्फोरस, आयरन, सोडियम। तो ये सब मिनरल हैं और ये भी हमारी बॉडी को चाहिए होते हैं प्रॉपर फंक्शनिंग के लिए। तो कैल्शियम, फॉस्फोरस, आयरन, सोडियम, ये सब की रिक्वायरमेंट होती है हमारी बॉडी को और इनको ही हम क्या बोलते हैं, मिनरल बोलते हैं, ठीक है। एक नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है फूड टॉपिक में, वो ये कि we get more energy from fat than carbohydrate. हमें कार्बोहाइड्रेट की मात्रा में जो फैट होते हैं, जो वसा होते हैं, उनसे ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, ज़्यादा एनर्जी मिलती है।
अगर आपको ज़्यादा एनर्जी लेनी है तो आप कार्बोहाइड्रेट की जगह क्या खाएंगे, फैट खाएंगे, वसा खाएंगे। क्यों? क्योंकि उनमें जो एनर्जी होगी वो कार्बोहाइड्रेट से दुगनी होती है ऑलमोस्ट, तो फैट जो होते हैं वो ज़्यादा एनर्जी हमें देते हैं, जिसे हम हिंदी में वसा बोलते हैं। ठीक है, उसके बाद हम देखेंगे अगर आपको प्रोटीन सही अमाउंट में नहीं मिल रहा है तो आपको कौन सी बीमारियां हो जाएंगी। तो क्वाशिकोर और मैरेस्मस, ये दो बीमारियां हो जाती हैं। इसमें क्या होता है, एक बीमारी में तो आपका क्या हो जाता है, पेट बाहर निकल जाता है, और एक बीमारी में आप ओवरऑल बहुत ज़्यादा पतले हो जाते हैं, आपकी जो बोन्स हो जाती हैं वो बहुत ही सिकुड़ जाती हैं। ये किसकी वजह से होता है, ये डेफिशिएंसी ऑफ प्रोटीन की वजह से होता है, क्वाशिकोर और मैरेस्मस। तो ये क्वेश्चन भी बन सकता है। तो इतना था फूड में से, और बाकी जो चीज़ें फूड में से हैं उसको भी समझते हैं। और इन पॉइंटों से ये जो अब हम बताने वाले हैं सबसे क्वेश्चन बना है एग्जाम में, सीटेट में, तो ध्यान से समझ लीजिएगा। अब भोजन है, भोजन में बहुत सारे components हैं। अब आपको पता कैसे चलेगा कि कौन से भोजन में क्या है, किसमें पता चलेगा कि आपको प्रोटीन है, फैट है, कार्बोहाइड्रेट है, तो उन सबको हम टेस्ट करके पता कर सकते हैं कि किसमें स्टार्च है। स्टार्च जो मंड होती है, जो शर्करा होती है, वो आपके कार्बोहाइड्रेट में होगी। जहाँ पर शुगर, अ, सॉरी शर्करा या मंड होगी, स्टार्च होगी, तो समझ लीजिएगा वो कार्बोहाइड्रेट है। तो अगर आपको टेस्ट करना है कि किस फूड में स्टार्च है, शर्करा है, तो वो आप कैसे टेस्ट करते हैं, वो NCERT में हमें बताया है। Put 2 or 3 drop of dilute iodine solution on the food. If the color get blue or black then starch is present. बहुत ही इंपॉर्टेंट लाइन है। अगर आपको किसी भी भोजन में पता लगाना है उसमें स्टार्च है, तो आप क्या करेंगे, 2 से 3 बूंद किसकी डालेंगे, डाइल्यूट आयोडीन के सॉल्यूशन की डालेंगे भोजन के ऊपर, और अगर उसका कलर ब्लू या ब्लैक हो जाता है तो आप समझ जाएंगे कि उसमें शर्करा है, उसमें स्टार्च है। ये पॉइंट याद रखना है। अब अगर आपको टेस्ट करना है कि आपके भोजन में, आपके फूड में प्रोटीन है या नहीं, तो वो आप कैसे टेस्ट करेंगे। सबसे पहले आप फूड लेंगे, उसको किसी परख नली, उसको ट्यूब में डालेंगे जो आपका पाउडर्ड फूड है, और उसमें थोड़ा पानी मिलाएंगे, approx 10 drop of water आप उसमें मिलाएंगे, और उसके बाद उसमें 2-3 drop of copper sulphate solution की मिलाएंगे। उसके बाद उसमें 10 ड्रॉप कास्टिक सोडा डालेंगे, और अगर उसका कलर वॉयलेट होता है तो आप समझ जाएंगे उसमें क्या है, उसमें प्रोटीन है। और सेम ऐसे ही step as it is CTET में पूछे गए थे, तो याद रखेंगे। सबसे पहले पानी 10 ड्रॉप, उसके बाद 2 से 3 ड्रॉप कॉपर सल्फेट, पहले क्या डाला, कॉपर सल्फेट, और उसके बाद 10 ड्रॉप कास्टिक सोडा डालेंगे, और कलर अगर हमारा वॉयलेट होता है तो समझ जाएंगे कि तो कलर आपका वॉयलेट हो जाता है तो इसका मतलब उसमें प्रोटीन है। इसके बाद जो NCERT में बताया है वो है डेफिशिएंसी डिजीज़, आपको याद रखनी है और यहाँ से क्वेश्चन बार-बार बने हैं सीटेट में और फिर से बनेगा। तो विटामिन ए, बहुत से विटामिन हम लेते हैं और अगर उनकी कमी हो जाती है तो हमें बहुत से रोग हो जाते हैं, डिजीज़ हो जाती हैं। तो आइए देखते हैं कौन-कौन से डिजीज़ हमें हो जाते हैं। विटामिन ए से हमें नाइट ब्लाइंडनेस हो जाती है, जिसे हम रतौंधी भी बोलते हैं, तो आप याद रखेंगे। विटामिन बी की कमी से आपको बेरी बेरी हो जाता है। इसमें क्या होता है, जो आपकी मसल्स होती हैं जो वो वीक हो जाती हैं, तो वो आप याद रखेंगे विटामिन बी की कमी से होता है। अगर मैं विटामिन सी की बात करूँ तो विटामिन सी की कमी से हमें स्कर्वी होता है। और ये क्वेश्चन बना था कि एक लड़की है जिसके मसूड़ों से खून निकलता रहता है, तो बताइए उसमें कौन सी विटामिन की कमी है, तो उसमें विटामिन सी की कमी है और इसी को हम स्कर्वी बोलते हैं, जो हमारे दांतों और मसूड़ों से संबंधित होती है। उसके बाद अगर मैं बात करूं विटामिन डी की, तो उसकी कमी से हमें रिकेट्स हो जाता है। और रिकेट्स क्या होता है, ये भी हमारी हड्डियों से संबंधित होता है, बोन से संबंधित होता है, तो विटामिन डी से हमें रिकेट्स हो जाता है। और हमारे शरीर में अगर आयरन की कमी हो जाती है, जो कि आयरन हमें कहाँ से मिलता है, हमें जैगरी से मिलता है, गुड़ से मिलता है, और इस मौसम में हमें गुड़ ज़रूर खाना चाहिए क्योंकि उसमें रिच अमाउंट ऑफ आयरन होता है। और उसकी कमी से हमें क्या हो जाता है, एनीमिया हो जाता है, जिसमें क्या होता है आपको बहुत थकान महसूस होगी और आपका शरीर जो है बहुत डाउन रहेगा, तो वो एनीमिया होता है जो कि आयरन की कमी से हो जाता है। और आयोडीन की कमी से आपको ग्वाइटर हो जाता है, जो गले में थायराइड ग्लैंड है वो प्रॉपर फंक्शनिंग नहीं करता और वहाँ पर आयोडीन की कमी से आपको ग्वाइटर हो जाता है, जिसको शायद घेंगा भी बोलते हैं आई थिंक, है ना। और याद रखिए जो विटामिन डी है, विटामिन डी है वो हमारे शरीर में हार्मोन की तरह सीक्रेट होता है। देखिए जितने भी विटामिन्स होते हैं वो हम बाहर से लेते हैं, लेकिन एक विटामिन डी ऐसा विटामिन है जो हमारी बॉडी अंदर से ही हार्मोन की तरह सीक्रेट करती है। तो ये क्वेश्चन बनेगा कि कौन सा विटामिन हार्मोन होता है, तो विटामिन डी जो होता है वो हमारे शरीर में एक तरह से हार्मोन की तरह ही होता है, क्योंकि वो हमारी बॉडी के अंदर से ही क्या होता है, सीक्रेट होता है। और क्या होता है, क्योंकि वो सीक्रेट तो हो गया, लेकिन वो एक्टिवेट कब होता है, जब आप सूर्य के प्रकाश में बैठते हैं तो विटामिन जी डी जो है वो एक्टिवेट हो जाता है। इसलिए तो हम कहते हैं कि हमें सन की प्रेजेंस में बैठना चाहिए ताकि जो विटामिन डी है वो एक्टिवेट हो जाए, जो हमारी बॉडी ने सीक्रेट करी है। और जो नेक्स्ट बात आपको ध्यान रखनी है वो ये है कि विटामिन बी और सी जो होते हैं ये दोनों जल में घुलनशील होते हैं, वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। तो क्वेश्चन बनेगा कौन से विटामिन हैं जो वाटर में डिसॉल्व होते हैं, तो विटामिन बी और सी ऐसे हैं जो आपके वाटर में डिसॉल्व हो जाते हैं। बाकी कोई भी विटामिन जो है वो आपका वाटर में डिसॉल्व नहीं होता, वो सब वसा में, फैट में डिसॉल्व होते हैं।
अगर मैं बात करूँ चावल, अगर आप चावलों को लगातार धोते हैं, ठीक है, आप राइस को लगातार रिपीटेडली धोते चले जाएंगे तो उससे कौन सा विटामिन लॉस्ट हो जाता है, तो वहाँ से विटामिन बी वन जो है वो लॉस्ट हो जाता है। इसके बाद लास्ट में जो हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे किसकी, रफेज की। रफेज क्या होते हैं, देखिए जिसको हिंदी में बोलते हैं आहारी रेशे, ठीक है। हमारे शरीर में डाइजेशन को ठीक रखने के लिए जो हमारा वेस्ट मटेरियल बॉडी से एक्सक्रीट हो जाता है उसको एक्सक्रीट करने में जो मदद करती हैं वो हमारे रफेज ही होते हैं। इससे जो हमारा डाइजेशन है वो बहुत ही अच्छा रहता है। ये याद रखिएगा, हमारे शरीर को कोई भी पोषक प्रदान नहीं करते, इनमें कोई भी पोषक तत्व नहीं होता, लेकिन ये रफेज जो होते हैं हमारी बॉडी से एक्सक्रीट को, जो वेस्ट मटेरियल है उसको बाहर निकालने में मदद करते हैं। तो रफेज आपका फ्रूट और वेजिटेबल में आमतौर पर मिलता है, तो हमें अच्छे अमाउंट में फ्रूट वेजिटेबल खाने चाहिए ताकि जो हमारा डाइजेशन है वो अच्छा रहे और वेस्ट मटेरियल हमारी बॉडी से रेगुलर अमाउंट में रिलीज़ होता रहे, ठीक है। तो ये सब तो आई थिंक ये फूड वाला टॉपिक जो है वो अब आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। देखिए इसके अलावा मुझे याद आ रहा है कि हमें एक चैप्टर कंप्यूटर का भी करना है, क्योंकि जो रीट का साइंस का पेपर होता है उसमें एक क्वेश्चन कंप्यूटर का हंड्रेड परसेंट आता है। तो एक क्लास हम कंप्यूटर की ओर करेंगे और एक क्लास में हम ये सारा प्रजनन रिप्रोडक्शन जो है वो अच्छे से समझ लेंगे और इसी के साथ हमारा जो सिलेबस है वो रीट का ख़त्म हो जाएगा और फिर हमारे सिर्फ प्रैक्टिस सेट रह जाएंगे। और आपको इन वीडियो से जो आपने नोट्स बनाए हैं सिर्फ उनका रिवीजन करना है। राजस्थान की जो बुक्स हैं सिक्स सेवन एट्थ की, इन नोट्स को करने के बाद अगर आप एक बार उनको पढ़ेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी, तो और भी और एक्स्ट्रा चीज़ें जो हैं वो भी आपको मिल जाएंगी कुछ, तो क्योंकि आपने अच्छे से समझ लिए हैं सारे हर चीज़। उसके बाद जब आप पढ़ेंगे ना तो अब आपको कोई भी इशू नहीं आने वाला है। बहुत ही बढ़िया पेपर करेंगे। पैडागॉजी के कुछ सेक्शन जो हैं वो मैं डाल दूंगी ताकि जो पैडागॉजी है वो भी आपको अच्छे से क्लियर हो जाए, क्योंकि जो दस क्वेश्चन है वो पैडागॉजी से आएंगे आपके रीट में। तो बस यही सब हम करते रहेंगे आगे भी। वीडियो अच्छी लगती है तो उसको लाइक करें, शेयर करें और इसी तरह हमारे साथ जुड़े रहें। Thank you very much.